नमस्कार, आप सभी को इंटरनेशनल योगा डे की हार्दिक शुभकामनाएं। Rishikesh, the capital city of yoga, यहाँ से आज हम आपको मुलाकात करवाने जा रहे हैं एक बहुत ही रेनाउंड, बहुत ही फेमस योगाचार्य राजेंद्र जी से। नमस्कार,
नमस्कार संजय सर, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
कैसे हैं आप? मैं बहुत बढ़िया हूँ,
आपको योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
thank you so much. तेईस साल, if I if I am not wrong, तेईस साल एक अच्छा खासा अनुभव होता है योग शिक्षक के तौर पे।
Yes.
कैसे कैसे देखते हैं इस चीज़ को, क्या एक्सपीरियंसेस रहे और कैसे कैसी ये जर्नी अभी तक रही है?
तो जैसा आपने पूछा कि तेईस साल का अनुभव कैसा रहा, तो एक काफ़ी लंबा अनुभव योग के क्षेत्र में मेरा रहा है।
हम्म हम्म
प्रारंभिक तौर पर मैंने योग और योग की विद्या अपने गुरु लोगों से ऋषिकेश में ही प्राप्त की है और उसके बाद मुझे ऋषिकेश के कई आश्रमों में काम करने का मौका मिला, जहां मैंने कई लोगों के साथ योग के विषय में जाना, उनके अनुभवों को समझा और योग की अपनी अध्ययन को आगे बढ़ाया।
हम्म
इस तेईस साल में योग के माध्यम से मुझे विदेश जाने का, वहाँ के लोगों से मिलने, वहाँ की सभ्यता को समझने का मौका मिला और कई गुणी योगी जन मुझे इस मार्ग में मिले जिन्होंने मुझे गाइडेंस, अपना मार्गदर्शन दिया। तो एक लंबा समय है। अब मैं चाहता हूँ कि ये समय मैं अपने अनुभव को लोगों के साथ शेयर करूँ, उनके साथ बांटूँ।
आ, योग आज की डेट में, अगर आज के पर्सपेक्टिव में हम लोग योग को देखें, लोग कुछ ऐसे भी हैं जो स्पिरिचुअली स्पिरिचुअलिटी के दम पे, कुछ ऐसे भी हैं जो आध्यात्मिक तौर पे इसको देख रहे हैं, कुछ ऐसे भी हैं जिनके लिए योग एक बिजनेस है, कुछ ऐसे भी हैं जिनके लिए योग फिजिकल फिटनेस का एक जरिया है।
हम्म हम्म ठीक है।
आप आप कैसे देखते हैं इन तीनों तरह के आ, लोगों को, या इस इन तीनों फॉर्मेट्स को आप कैसे देखते हैं?
देखिए पहले
और आप क्या आपको ये लगता है कि हाँ ये तीनों फॉर्मेट जस्टिफाई कर रहे हैं एक्चुअली योगा के साथ?
देखिए पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि योग है क्या, क्योंकि जब आप उस चीज़ को जान पाएंगे तब आप इस चीज़ को आसानी से समझ पाएंगे। तो योग एक प्राचीन विधा है जो हमारे ऋषि मुनियों की देन है और उनका अपने जीवन का जो निचोड़ है वो हमें प्राप्त हुआ है। हमारे कई उपनिषद, पुराण, सूत्र हैं जिसमें योग के बारे में विस्तार से वर्णन किया है। इसमें एक सूत्र है जिसे बोलते हैं पातंजलि योग सूत्र, जिसमें पतंजलि ऋषि ने योग के बारे में बताया है।
हम्म हम्म
तो जो योग का जो गूढ़ अर्थ है, और ये कह सकते हैं कि योग का जो अर्थ है कि अपने को जानना, योगस चित्त वृत्ति निरोधा, मीन्स आपके चित्त की जो वृत्तियां हैं उसका निरोध करना ही योग है।
हम्म
लेकिन आज के संदर्भ में देखें तो योग एक आसन या ज़्यादा से ज़्यादा प्राणायाम की पद्धति है, अपने शरीर को फ्लेक्सिबल, लोच लाना, या एक जरिया है अपने को रोजगार सृजन करने का, या कुछ लोग जो गहरे साधक हैं उनके लिए योग एक साधना पद्धति है। तीनों ही प्रकार के लोग ऋषिकेश आते हैं, अपने अपने हिसाब से वो उस चीज़ को महसूस करते हैं। तो जैसे आपने मुझको पूछा कि जो फिज़िकल फिटनेस के लेवल है या आध्यात्मिक पक्ष है या इसका जो प्रोफेशनल पक्ष है, तीनों अपनी जगह सही हैं, लेकिन आपको या हमको ये देखना पड़ेगा कि हमारे प्रायोरिटीज़ क्या हैं।
हम्म
अगर आप एज ए करियर चाहते हैं, ये एक बहुत शानदार करियर है, इसमें आप अपना स्वास्थ्य लेते हैं, साथ साथ समाज के लोगों को भी स्वास्थ्य प्रदान करते हैं। अगर आप इसे एज ए साधना लेते हैं तो ये आपकी लाइफ को बैलेंस करता है, आपके प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस करता है, आपकी फैमिली लाइफ को बैलेंस करता है, आपकी सामाजिक लाइफ को बैलेंस करता है। और अगर आप इसे आध्यात्मिक लेते हैं तो आपकी स्व की उन्नति, अपने को जानने की कोशिश में ये सहायक होता है।
जैसे हम अभी आपने भी जिक्र किया वापस ऋषिकेश का, आज इंटरनेशनल योगा डे है एंड लकीली जहां हम लोग बैठे हैं इसको, ये हार्ट सिटी है योगा के लिए। Yoga the capital city of yoga से इंटाइटल्ड है ये शहर। जब भी योग के बारे में बात होंगी, आज से नहीं, जब से हम लोगों ने योग को जानना शुरू किया है या समझना शुरू किया है या इसके बारे में बात होनी शुरू हुई, योगा का एक तरह से विस्तार होना, प्रचार प्रसार होना शुरू हुआ है, एक मुख्य केंद्र रहा है ऋषिकेश। बहुत से लोगों के पास भ्रांतियां हैं या बहुत सारे मिथ भी लोगों को हैं। आजकल हर चीज़ को ना एक प्रोफेशनल तरीके से एक उसकी पैकेजिंग होती है, बहुत <laughs> बढ़िया तरीके से पैकेट में पैकेज बनाया जाता है। आज बड़ी दुनिया जहान में बड़े अच्छे अच्छे स्पॉट्स हैं, no doubt they are brilliant, है ना, बहुत खूबसूरत प्लेस हैं और वहाँ पे लोग योगा को एज अ अट्रैक्शन प्रमोट कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। आज की डेट में भी आपको क्यों लगता है कि ऋषिकेश अभी भी आ, पूरी मजबूती के साथ ये पक्ष रखता है अपना, या ये दावा करता है कि नहीं, the capital city होने का जो टाइटल है वो हमारे पास है, और यहाँ कुछ वो वो एक एक्स फैक्टर मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि वो एक्स्ट्रा क्या है कि जो हम लोग जो दुनिया में कहीं और नहीं मिलता।
ऊर्जा, जो ऋषिकेश की ऊर्जा है, जो इसकी आध्यात्मिक ऊर्जा है, वो आपको कहीं और नहीं मिल सकती।
ओके।
ऋषिकेश प्राचीन काल से ही हमारे आध्यात्मिक और जो हमारी चार धाम यात्रा है उसका केंद्र रहा है। और यहाँ जो ऋषि मुनि साधु संत अपना ध्यान, भजन, कीर्तन करते हैं, उनसे जो कलेक्टिव ऊर्जा बनती है वो शायद कहीं और हो। ऋषिकेश के अंदर इतना पोटेंशियल है कि अगर आप सही साधक हो, अगर आप योग के मार्ग में आगे बढ़ना चाहते हो, तो यहाँ की ऊर्जा, यहाँ की एनर्जी आपको सपोर्ट करेगी।
ओके।
प्राचीन काल से ही कई साधक, कई योगी मुनि यहाँ इसी पर्पज़ से आए हैं। आपने जैसा कहा पैकेजिंग या प्रमोशन, मेरे को नहीं लगता है ऋषिकेश को पैकेजिंग या प्रमोशन की आवश्यकता है, क्योंकि ये तो इनबिल्ट है ऋषिकेश में, यहाँ के खून में है, यहाँ की गलियों में है, यहाँ के आश्रमों में है।
हम्म हम्म
योग की विद्या आप किसी भी ऋषिकेश वाले से पूछेंगे, उनको थोड़ा बहुत इसका भान है कि योग है क्या, भले ही वो प्रैक्टिस में हो या ना हो, लेकिन उनको इस चीज़ का भान है कि योग वाकई में है क्या।
हम्म हम्म हम्म
हो सकता है आपने बहुत सारे कोर्स कर लिए हो, बहुत सारी डिग्री ले ली हो, लेकिन आपको भान ना हो कि योग है क्या।
हम्म
आप सिर्फ आसना, प्राणायाम, ध्यान तक सीमित हो। लेकिन कई साधक हैं ऋषिकेश में जो इसके गूढ़ अर्थ को जानते हैं, लेकिन वो कहीं से कहीं तक आपको योगा टीचर या उस टाइप की जो हमारी प्रोफेशनल लाइफ है वो नहीं जीते हैं। वो साधारण है लेकिन बहुत सहज है।
हम्म वो साधना जो पथ आपने बताया कि हाँ उनका।
कई ऐसे योगी हैं। हाँ, वो साधना के रूप में उसको लेते हैं, ना कि साध्य के रूप में। उनके लिए ये प्रोफेशनल नहीं है, उनके लिए एक पद्धति है अपने जीवन को जीने के लिए।
हम्म हम्म
और इसके जो लक्ष्य है, हमारे चार लक्ष्य हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष।
हम्म
तो जो इसका टॉप मोस्ट लक्ष्य है मोक्ष प्राप्ति, वो लोग उसके लिए प्रयास कर रहे हैं और ऋषिकेश इस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है।
ओके। आ, जब हम लोग आ, मैंने जैसे अभी पिछले क्वेश्चन में भी आपसे कहा कि दुनिया हमारी तरफ देखती है जब बात योग की आती है। आ, बहुत बदली है दुनिया पिछले दो सालों के अंदर। अगर हम लोग देखें जो दो दोनों वेव्स आई कोविड की, इसने बहुत कुछ पलट के रख दिया, बहुत कुछ उथल पुथल हुआ है।
बहुत सारे लोग जब ये तूफान आया, एक तरह की ये जो आंधी आई, इस आंधी में जो कुछ उजड़ा, जो बचा, अब उसको संवारने की तैयारी में है। योग कैसे तैयारी कर रहा है?
योग प्राचीन काल से ही हमारे शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक विकास के लिए सहायक है। पहले हम लोग अपने शरीर के प्रति, अपने मानसिक स्वास्थ्य के प्रति इतने सजग नहीं थे। हम लोग अपना सुख भौतिक जगत में, चीज़ों में ढूंढते थे। लेकिन इस कोविड के कारण जब हमारे लिमिटेशन बढ़ गए हैं, हम लोग घर से नहीं बाहर निकल पा रहे हैं या हमने अपने मित्रों को, अपने कुलीग्स को खो दिया है, तो हम लोग महसूस कर रहे हैं कि स्वस्थ रहना कितना इम्पोर्टेंट है।
हम्म
और यहाँ योग एक बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है, चाहे वो आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे आपका मानसिक स्वास्थ्य हो या आपका सामाजिक जीवन हो।
हम्म
तो जो लोग इस फेज से बच चुके हैं वो योग अपनाएं, कुछ आसन करें, कुछ प्राणायाम करें, कुछ ध्यान करें और जो योग की टीचिंग है, जो योग की शिक्षा है, उसको अपने जीवन में उतारें, क्योंकि हमारा जीवन लिमिटेड है, बहुत लंबा समय हमारे पास नहीं है कि हम बहुत सारी दौड़ भाग करें।
हम्म हम्म
तो जितना हमको अभी समय है वो थोड़ा सा हमको अपने आध्यात्मिक और शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में सोचना चाहिए।
जैसे हम लोग, बहुत सारे लोग होते हैं, हर एक के अपने अपने प्रायोरिटीज़ हैं, योगा को लेकर के भी लोगों की प्रायोरिटीज़ हैं। बहुत सारे लोग हैं, जैसे आपने कहा वो मोक्ष के लिए आ, काम करते हैं, योगा करते हैं, या आ, उनको योगा उनके लिए मोक्ष का एक जरिया है।
हम्म
कुछ लोगों के लिए योगा प्रोफेशन का, अर्निंग, उनकी ब्रेड एंड बटर का जरिया है। कुछ लोगों के लिए फिजिकल हेल्थ का जरिया है। क्या आ, जैसे ये एक जर्नी है, एक मतलब अलग अलग सीढ़ियाँ, सीढ़ी में अलग अलग पायदान हैं ये योगा के।
हम्म
क्या आदमी अपने हिसाब से पायदान चुन सकता है कि मेरा अभी मेरा लक्ष्य जो है वो मोक्ष नहीं है? फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ तो मेरा अभी लक्ष्य फिलहाल मोक्ष नहीं है, अभी मेरा लक्ष्य क्या है कि यार मेरा हेल्थ ठीक रहे, ठीक है, या मैं मैं इससे कुछ गेन कर पाऊँ।
हम्म हम्म हम्म
Because being in, मान लो बहुत सारे बच्चे जो अभी टीन एज में हैं, उनको मोक्ष में अभी कुछ नहीं दिलचस्पी है, वो दिलचस्पी शायद उनकी मैच्योरिटी के साथ बढ़ेगी।
हम्म हम्म
अभी उनकी दिलचस्पी एक अच्छा करियर बनाने में है, उनकी दिलचस्पी अभी एक अच्छी लाइफ को जीने में है, आ, मोक्ष देख लेंगे, मतलब उनके लिए ये है कि मतलब वो, वो रिटायरमेंट के बाद का काम, मतलब एक प्लान होता है वो है उनके। मैं आज की भाषा में इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ।
ठीक ठीक, हाँ।
तो क्या आ, ये ज़रूरी है कि जब हम लोग टारगेट करें तो सिर्फ वही हमारा टारगेट हो, मतलब we cannot गो कि हम लोग पहला स्टेप दूसरे स्टेप के लिए भी सोच सकते हैं कि हाँ ये टारगेट है, अभी इस पर फोकस करते हैं और इस पे काम।
नहीं, वो तो देखिए, आप इस चीज़ को ऐसे समझिए कि योग का उच्च लक्ष्य वो मोक्ष है, और उस लक्ष्य को पाने के लिए हमारे पास अलग अलग माध्यम है, चाहे वो भक्ति योग के माध्यम से हो, चाहे ज्ञान योग के माध्यम से हो, राजयोग के माध्यम से हो, हठ योग के माध्यम से हो।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन ऐसा आपने कहा कि अगर किसी बच्चे का या किसी व्यक्ति का लक्ष्य मोक्ष नहीं है तो डेफिनेटली उसके और लक्ष्य होंगे। हो सकता है उसको अपना शरीर मजबूत करना हो, हो सकता है उसको अपने किसी बीमारी से छुटकारा पाना हो, मेंटल डिप्रेशन हो, एंग्जाइटी हो, उससे बाहर निकलना हो।
हम्म
तो डेफिनेटली आप कोई भी अपना लक्ष्य हो उसको लेकर योग को शुरू कर सकते हैं।
हम्म
लेकिन योग में एक खासियत है, जैसे जैसे आप इसमें गहराई से उतरेंगे आपको और और चीज़ें मिलती जाएंगी।
हम्म हम्म
जैसे आप समुद्र में तैरना तैर रहे हैं, अभी तैर रहे तो आपको वही लग रहा है लहरें हैं, पानी है, लेकिन जिस दिन आपने थोड़ा सा डाइविंग करना सीख लिया, थोड़ा पानी में गहरा उतरे, तो आपको लगा रही है तो बहुत दूसरा वर्ल्ड है, इसके बारे में तो मेरे को जानकारी नहीं थी।
हम्म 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 हम्म
तो आप जितनी गहराई में उतरेंगे तो आपके लिए नए नए चीज़ें आपके सामने आएंगी।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि it's a subject of realization actually.
हाँ, जैसे मैंने ही शुरू करा, मैंने जब शुरू किया था मैंने ऐसे हॉबी शुरू किया था, मेरे को नहीं बनाना था करियर, मेरे को जानकारी नहीं थी कि इसमें करियर भी हो सकता है।
Hmm hmm
मेरे टीचर लोगों ने कहा कि अभी टाइम नहीं है, अभी आप अपना एजुकेशन पूरा करो, लेकिन हो सकता है मेरे भाग्य में था।
hmm
तो धीरे धीरे करके जब अभ्यास बढ़ा, ज्ञान मिला लोगों से, तो धीरे धीरे रुझान चेंज होता है।
hmm hmm hmm
तो हो सकता है अभी कोविड के टाइम पे कुछ लोगों को शारीरिक परेशानी है, मानसिक परेशानी है, वो उससे पान छुटकारा पाने के लिए योग करें, लेकिन अगर वो लगातार अभ्यास करेंगे तो धीरे धीरे उनका रुझान बदलेगा और वो धीरे धीरे करके आध्यात्मिक की ओर आएंगे।
hmm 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 hmm
ये एक ह्यूमन स्वभाव है कि उसको चीज़ें जानने का, उसकी गहराई में उतरने का उसको स्वभाव है, उसको हाँ हाँ स्वभाव है।
hmm उसका स्वभाव नेचर है। सर एक मैसेज आप जो लाइक इस शहर की तरफ से या ऋषिकेश की जो कम्युनिटी है, योगी योगी कम्युनिटी है, या मतलब आ, मैं तो कहूँगा योगा की तरफ से दुनिया को क्या एक संदेश रहेगा आपका आज के दिन पे खासकर, कि क्या देखिएगा मैं इसमें एक चीज़ और ऐड कर देना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोगों को बदलने में बड़ी दिक्कत होती है क्योंकि उनको लगता है कि यार योगा शुरू करेंगे it's a tough thing to do और मतलब बहुत सारी चीज़ें बदलेंगी।
हम्म
तो ऐसा क्या है वो शॉर्ट पैकेज अगर मैं बोलूँ कि छोटा आसान और मतलब जिसको मैक्सिमम लोग अप्लाई कर पाए, वो एक डेली रूटीन के कुछ टिप्स अगर आप चाहें, या आप चाहते हैं कि हाँ ये हमारा कम से कम ये तो हमारे डेली रूटीन में होना चाहिए।
देखिए, मैसेज जहाँ तक देने वाली बात है, ऋषिकेश आपने जैसे कहा कि योग की कैपिटल है, तो यहाँ आप आएँ, यहाँ के योगाचार्यों से, यहाँ के गुरुओं से आप योग का शिक्षा लें और मैं आपको गारंटी करता हूँ कि ऐसा ज्ञान आपको शायद कहीं और मिले।
हम्म हम्म हम्म
कई यहाँ गुणीजन हैं, कई ऐसे योगाचार्य हैं या हमारे साधु संत हैं जो कहीं अच्छे से आपको योग के बारे में बता सकते हैं।
हम्म हम्म
और योग को अपनाएं, योग को अपनाएं अपने दैनिक जीवन में और कम से कम आधा घंटा अपने हेल्थ में इन्वेस्ट करें।
हम्म
मतलब आप अपना एक प्रोग्राम बनाएं कि आधा घंटा कम से कम मेरे को योग करना है।
हम्म
आप किसी दिन आसन कर लें, किसी दिन प्राणायाम कर लें, किसी दिन कोई चैंटिंग कर लें और बहुत ज़्यादा आप एक्सपेक्टेशन ना बनाएं, क्योंकि आपकी जितनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होगी आप उसको अचीव करने के लिए ज़्यादा एफर्ट करना पड़ेगा और हो सकता है आप अपनी इस एफर्ट में सक्सेस ना हो।
हम्म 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 ओके। हम्म
तो बेसिक से शुरू करें, हल्के फुल्के जॉइंट ओपनिंग करें, हल्के फुल्के व्यायाम करें और धीरे धीरे करके अपना स्टेमिना, अपनी प्रैक्टिस को बढ़ाएं।
हम्म चलिए सर, आपने अपने कीमती समय में से अपना समय निकाला, आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir, thank you, thank you Sanjay sir, नमस्ते। मैं Bala-G Live Tv का हार्दिक धन्यवाद अदा करता हूँ। मैंने इसमें कई सारे लाइव शोज़, कथाएं देखी हैं और अगर आपको हमारा ये कन्वर्सेशन अच्छा लगा हो तो कृपया इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने की कृपा करें। Thank you.